हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं योगी के मंत्री ने बीजेपी की खोली पोल कहा मैं गरीब की बात करता हूँ ये मंदिर मस्जुद की बात करते हैं योगी सरकार में क्याबरेंट मंत्री ओम प्रकाश राजबर ने एक बार फिर बीजेपी पर बड़ा हमला पोला है उन्होंने इस्तफे की छेताबनी देते हुए कहा कि उनका मन अब बीजेपी से तूट क्या है वो जब भी गरीबों की बात करते है तो बीजेपी हिंदू मुस्लिम की बात करने लगती है लकनौ के रमाबाई मैदान में शनिवार को पार्टी की एक राली में जनसभा को संभोधित करते हुए राजबर ने कहा मेरा मन तूट क्या है यह यानकी बीजेपी हिस्सा देना नहीं चाते जब भी गरीब के सवाल पर हिस्से की बात करता हूँ यह मंदर मजजिव के बाते करते है और हिंदू मुसल्मान की बाते करते है योगी सरकार से इस्तिफ़े की चेतामनी देते हुए राजबर ने कहा मैं सत्ता का स्वात चतने के लिए नहीं आया हूँ गरीबों की लड़ाई लड़ने आया हूँ यह लड़ाई लड़ू यह बीजेपी का गुलाम बन कर रहूँ एक कार्यालाई आज तक नहीं दिया मैंने तो मन बनाया कि आज इस मन से गोशना करूँगा आज इस्तिफ़ाद दे कर मानूँगा बता दिये कि ओम प्रकाश राजबर पहले भी बीजेपी पनरशाना साथते रहे है इससे पहले भी कई मौकों पर वे यूपी के मुख्य मंत्री योगी आदित्तिनात और पार्टी के नेताओं की आलोचना कर चुके है हाली में उन्होंने केंद्रे मंत्री गिरराज सिंग के राम मंदर को लेकर दिये भढ़काओ बयान के आलोचना करते हुए कहा था जो भीहार वाले नेता बयान दे रहे है वो जिस रोड पर चलते है उसको उनकी दादा बनाए है वो जीटी रोड शेर शासूरी ने बनाए एक नए सड़क बना के दिखा दे बयान देना अलग बात है गिरिराज सिंग ने कहा था कि मुसल्मान मुगल के वन्शज नहीं बलकि प्रभूश्री राम के वन्शज है इसलिए ये लोग राम मंदर का विरोध न करें और जो राम मंदर का विरोध कर रहे है वो भी समर्तन में आ जाए बरना उनसे हिंदू नाराज हो जाएंगे बीजेपी के आईटी सेल से लेकर सेना के जवान आयसाई के जासूस बन रहे है और दोभाल बीजेपी के लिए वोट मांग रहे है पेम मोदी के करीबी और राशो सरक्षा सलाकार एनसे अज़ित दोभाल ने इशारों ही इशारों में विपक्षी गडबंदर पर निशाना सादा है गुरवार को सरदार पटेल मिमोरियल लेक्चर में दोभाल ने कहा भारत को अगले दस साल तक मजबूत स्थाई और निरनायक सरकार की जरुवत है कमजोर गडबंदन देश के लिए बेहत नुकसान पहुचाने वाला होगा अजित दोभाल ने आगे कहा कि अगर हमें बड़ी ताकत बनना है तो हमारी अर्थविवस्ता भी बड़ी होनी चाहिए वैश्विक सर पर प्रतियोगी होनी चाहिए और ऐसा तब हो सकता है जब हमारी अर्थविवस्ता तक्नीकी रूप से आगे हो अजित दोभाल अपने पूरे भाशन में अब प्रत्यक्ष रूप से मोधी सरकार की कसीदे पढ़ते रहे बातों ही बातों में अजित दोभाल ने मोधी सरकार द्वारा अंबानी ब्रदर्स को फाइदा पहुचाए जाने को भी जस्टिफाई कर दिया दोभाल ने कहा देखिए चीन की अलिबाबा और अन्यक किस तरह बड़ी कमपनिया बन गई चीन की सरकार ने उन्हें कितना समर्थन दिया हम चाहते हैं कि भारती नीजी शेतर की कमपनिया अच्छा प्रदर्शन करें और भारत की रणनीत खीतों को बढ़ावा दे दोभाल के इस बयान पर सोशल मीडिया से लेकर मेंस्ट्रीम मीडिया तक में सवाल खड़े किये जा रहे है सवाल ये कि अजिद दोभाल NSA है या BJP प्रवक्ता लालू यादव की राश्टर जंता दल ने अजिद दोभाल पर सवाल उठाते हुए कहा है कि अजिद दोभाल राजनीती बती आने लगे चीन पियोके में पाव जमा चुक्या है गौदर हबन टोटा हमारी गले की फास बन चुके है रूस पाक के नस्दीकियों से जाचा परखा मित्र छटक गया है भाजपा के आईटी सेल से लेकर सैनी जवान वह एचेल कर्मचारी पाकिस्तान की जासूस बन रहे है और NSA BJP प्रवक्ता बने हुए है सरदार पटेल की प्रतिमा का विरोध हुआ तेज आदिवासियों ने पिये मोदी के पोस्टर पर पोती कालिक गुजरात के नर्मदा जुले में सर्दार पटेल की प्रतिमा स्टाच्व उफ यूनिटी के उध्गार्टन का विरोध अब तेज हो गया है प्रतिमा का विरोध कर रहे जन जातिय समुदाय के लोगों ने प्येम मोदी और स्टाच्य उफ यूनिटी के तस्वीर वाले पोस्टरों को फाड़ दिया है साथ ही कुछ पोस्टरों पर कालीग भी पोती है शनिवार को एक अधिकारी ने इस बात की जानकारी देते हुए कहा कि पूरे जिले में प्रदर्शनकारियों द्वारा पी-एम मोदी, मुख्यमंत्री विजह रुपानी और समारों की तस्वीर वाले 90 फीस्दी पोस्टरों को फाड़ दिया गया या उन पर कालीग पोती गई एक जन जातिय नेता प्रफुल वसावा ने कहा ये इस बात का स्पश्ट प्रमान है कि जन जातिय समुदाई बीजेपी से कितना असंतुष्ट है उन्होंने जन जातिय समुदाई के सबसे बेश कीमती संसादन उनकी जमीनों को कथित विकास कार्यों के लिए चीन लिया उन्होंने कहा अधिकारियों ने फटे पोस्टरों को नए पोस्टर से बदल दिया है और पुलिस इन पोस्टरों की सुरक्षा कर रही है ये दुनिया में शायद पहली बार हो रहा है कि किसी प्रधान मंत्री के पोस्टरों की सुरक्षा पुलिस द्वारा की जा रही है। उन्होंने कहा नर्मदा की जनजातिय समू साल 2010 से इस प्रजेक का विरोध कर रहे है और अब पूरे प्रदेश की जनता इसके विरोध है। इस परियोजना से प्रभाविट जनजातिय समूदाई के लगबग 35,000 लोगों ने स्टाच्व का विरोध करने के लिए 31 अक्टूबर को बन बुलाया है। प्रफिल वसावा ने कहा, बनास काठा से डांग जिले तक 9 जनजातिय जिले इस प्रदर्शन में शामिल होंगे और बन केवल स्कूलों, कारलेयों या व्यापारिक प्रतिश्टानों तक ही सीमित नहीं होगा, बलकि घरों में भी खाना नहीं बनेगा। परंपरा के अनुसार जनजातिय गाओं में जब लोगों मौत का शोक मनाते हैं, तो उनके घरों में खाना नहीं पकता है। विंद्याचल और सत्पुडा की पहाड़ियों की बीच नर्मदा नदी के सादू बेट टापू पर बनी दुनिया की सबसे उची इस प्रतिमा को बनाने में करीब 2389 करोड रुपे खर्च हुए हैं। तारीक अनवर कॉंग्रिस में शामिल हो गया है। कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी ने तारीक अनवर का पार्टी में स्वागत किया। अनवर पाच बार बिहार के कटिहार से संसद रह चुके हैं। उन्होंने हाल में पार्टी प्रमुक्षरत पवार से मदभेदों के चलते NCP से इस्तिफा दे दिया था। माना जा रहा है कि वो कॉंग्रिस के टिकेट पर अगला लोकसबा चुना भी लड़ सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट से ये भी कबर आ रही है कि विलालू प्रसाद यादव के सयोग से महागडबंदन के उमिदवार होंगे। अन्वर की NCP प्रमुक्षरत पवार से मदभेद की वज़र राफिल डील पर उनका पिये मोदी का साथ देना था। उन्होंने NCP से इस्तफा देने के बाद कहा था जब राफिल मामले में हुए ब्रश्डाचार के खिलाफ विपक्ष आवाज उठा रहा है तो पवार सहाब यानि की राकामपा प्रमुक्ष प्रिधान बंतरी का बचाव करने वाला बयान दे रहा है। साल 1976 में वे युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने थे और साल 1980 में बिहार के कटिहार से कॉंग्रेस के टिकट पर पहली बार सांसत बने उन्होंने 1999 में कॉंग्रेस का दामन छोड़ दिया था। अनवर ने फरत पवार और पिये संगमा के साथ मिलकर NCP का गठन किया। सभी ने सोनिया गांदी के विदेशी मूल के मुद्धे पर पाटी छोड़ी। बताया ये भी जाता है कि सोनय गांधी के सीता राम के इस्टी के साथ के वर्ताप के कारण अनवर ने पार्टी छोड़ी थी मोधी और शाह के जासूसों की अकल देखिए जेब में आइडेंटिटी काड लेकर वर्मा की जासूसी कर रहे थे गुरवार सुबब पूर्व CBI चीफ आलोक वर्मा के दिल्ली स्थित आवास के बाहर से चार लोगों को पकड़ा गया इन सभी पर आलोक वर्मा की जासूसी करने का आरोप है दिल्ली पुलिस ने सभी को हिरासत में ले लिया है और इनसे पूछताच कर रही है निरासत में ले गए लोगों ने अपनी पहचान इंटेलिजन्स ब्यूरो के अधिकारी के तौर पर दी है पकड़े गए लोगों का नाम प्रशांद कुमार, वनीत कुमार गुपता, अजय कुमार और धीरच कुमार सिंग है इन सब ही ने अपनी पहचान के तौर पर CGHS और आधार कार किये है इंटेलिजन्स ब्यूरो के अधिकारी के इस तरह से पकड़े जानी को लेकर सोशल मीडिया पर खूप मजाग बन रहा है वरश पत्रकार दिलीप मंडल ने लिखा है कि राजीव जैन देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए जिम्मिदार संस्था आई बी यानि इंटेलिजन्स ब्यूरो के चीफ है उनके जासूसों को आज CBI की पूर्वचीफ आलोक वर्मा के सुरक्षा कर्मियों ने जितने अपमान जिनक तरीके से पकड़ा और घसीट कर कॉलर पकड़ कर ले गए उससे देश की प्रतिश्टा घटी है पकड़ना तो ठीक है घसीटना नहीं चाहिए इन जासूसों की अकल देखिए जेब मैं आइडेंटिटी कार्ड लेकर जासूसी कर रहे थे मिस्टर जेन ये सर्मनाक है हाला कि कुछ मीडिया रिपोर्ट के मताबिक आईबी के सूत्रों का कहना है कि वो उच्च उसरक्षा वाली शेत्रों में अपने कर्मचारियों को नियमित गश्ट के लिए तैनात करती है क्योंकि इन शेत्रों में अनेक महत्वपूर्ण व्यक्तियों के निवास है ये कर्मचारी नियमित गश्ट पर थे और इन पर गलत आरोप लगाया जा रहा है कि वे वर्मा की जासूसी कर रहे थे माइंड दन्यूस रूम की रिपोर्ट अगर आपने अभी तक हमारे चैनल माइंड दन्यूस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के बारे में सबसे पहले पता चल सकें तो देश दुनिया के संचनिकेज और मज़िदार खबरों के लिए देखते रहे माइंड दन्यूस नमस्कार